गुड़ मॉर्निंग आप सभी का स्वागत है मेरी चैनल पे और आज स्टार्टिंग हो रही है हमारे आगन के फूलों से तो देखिए अभी तो बरसात है तो इतने ज़्यादा फूल लगाए नहीं है और देखिए बारिश अभी खोई रही है थोड़ा सा मौसम में परिवर् आचुका है तो सुभा सुभा हो रही है बेटे की स्कूल की तयारी और बच रहे हैं पौने साथ और उसको रेडी कर रही हूं मैं फटाफट से तो मेरा बेटा ना बहुत ज्यादा नटखट है इसको हर चीज के लिए बोलना पड़ता है कि बेटा ऐसा करो अभी भी देखिए उसकी शैतानिया ही सूज रही है उसे सुभे सुभे काम ज्यादा होता है तो इतना टाइम नहीं होता और बेटा पूरा रेडी हो चुका है और अपने पैन बगेरा चेक कर रहा है तो बेटा जा चुका है स्कूल और वो ही मेरा रोज का स्टार्ट हो चुका है सफाई का काम तो पहले मैं सबसे पहले सफाई कर लेती हूँ उसके बाद बाखी के मेरे काम होंगे तो सबसे पहले चलिए अपना काम निप्टाते हैं उसके बाद हम आगे क्या करते हैं आपको दिखाते रहेंगे आप लोग ब्लॉग में बनी रहिएगा अभी तो मेरा मॉर्निंग का हो रहा है काम और साथ साथ मैं टेवी भी लगा देती हूँ और टेवी में भजन लगा देती हूँ तो भजन भी चलते रहते और मौसम हो गया है बारिश का और बारिश स्टार्ट हो चुकी है आज काफी टाइम के बाद हो रही है वारेशे देखिए तो तयारी हो गई है नास्ते की और नास्ते में बना रही हूँ मैं आज बैगन आलू की सबजी और रोटी तो बस मैं फटाफट से बना लीती हूँ सबजी तो मैंने प्याच और टमाटर अच्छे से भून लिये हैं और अब मैं टमाटर को गलाने के लिए नमक और बागी के मसाले अट कर देती हूँ और देखिए अब फटाफट से मसाले पक जाएंगे तो मैं इसमें बैगन और आलू अट कर दूँगी आज मैं थोड़ा सा अलग तरीके से बना रही है क्योंकि नम बैगन पहले डाल दो तो वो थोड़ा गल जाते हैं इसलिए आज मैं आलू डाल के आलू को अच्छी से थोड़ी देर पका लेती हूँ जिससी जो है आलू थोड़ा पक जाएं उसके बाद मैं थोड़ी देर बाद बैगन डालूँगी तो आज मैंने पहले आलू डाल दिये हैं और इनको अब मैं थोड़ी देर पकने के लिए रख दूँगी जब यह थोड़ा पक जाएंगे न उसके बाद मैं इसमें बैगन डालूँगी तो चलिए इनको थोड़ी देर ढख देते हैं और पकने देते हैं अराम से तो मैंने इन्हें धग दिया है और बैगन मैंने कट करके रखे हैं चलिए देख लेते हैं हमारे आलू कितने पक चुके हैं और देखें बहुत ही टेस्टी लग ही यह देखने में और आलू भी हलके हलके मुलायम हो चुके हैं तो अब हम इसमें बैगन एड़ कर देंगे, इससे क्या होगा ना? बैगन जल्दी से गलेंगे न.. बैगन ज्यादा गल जाते तो अच्छे नहीं लगते.. तो इसलिए मैंने पहले ही आलुयों को थोड़ा सा पका लिया है.. अब हम इसमें एड़ कर देंगे बैगन.. तो मैंने इसमें बैगन भी डाल दिये हैं और देखिए कलर तो बहुत अच्छा लग रहा है और खाने में भी उतनी ही टेस्टी होगी आई होप आप अगर सब्जी में टामाटर अच्छा डाले ना तो सब्जी अपने आप ही टेस्टी बन जाती है तो अब मैं सब्जी को पकने के लिए रख देती हूँ तो मेरा ना सारा काम हो चुका है अब भी अब मैं पूजा कर रही हूँ और मैंने आज सोचा था काहना जी को भी स्नान करा दूँगी तो बस अब काहना जी के स्नान की तयारी हो रही है चलिए काहना जी को स्नान करा देती हूँ मैं तो आज मैं काना जी को पहला इसनान करानी जा रहे हूँ और उसके लिए मैंने लिया है दही, दूद और जल तो यही तीन चीजे मेरे पास थी तो मैंने सोचा इनी से मैं काना जी का अभिशेक करती हूँ उनको नहला देती हूँ तो चलिए तो मैंने दही ले लिया है, दूद ले लिया है और जल ले लिया है तो मैं इनसे काना जी का भी शेक करूँगी, उनको नहलाओंगी तो काफी अच्छा लग रहे है, फीलिंग एक अच्छी आ रही है मैं तो सोचा नहीं था कि मैं ऐसा करूँगी पर अच्छा लग रहा है एक फीलिंग ही अलग आती है तो बाके बिहारी को इसनान कराते कराते आप लोग को में एक भजन भी सुनाती हूँ अच्छा लगा रहेगा जब तक इसनान करते हैं काना जी तो चलिए मेरी बाके बिहारी लान तो इतना ना करियो श्रिंगा नजर तो ही लग जाएगी काना नजर तो ही लग जाएगी तेरी सुरतिया में मन मेरा अटे का प्यारा लगे तेरा पिला पिला पटे का तेरी तेरी मेरी चांग तेरी तेरी मेरी चांग तो इतना ना करियो श्रिंगा नजर तो ही लग जाएगी तानहा नजर तो ही लग जाएगी तेरी मुरलिया में मन मेरा अटे का प्यारा लगे तेरा निला निला पटे का तेरी घूं घरे वाली बाल तो इतना ना करियो श्रिंगा नजर तो ही लग जाएगी तेरी का मरिया में मन मेरा अटे का तेरी का मरिया में मन मेरा अटे का प्यारा लगे तेरा कला कला पटे का प्यारा लगे तेरा कला कला पटे का तीरी घली वै जनती मा तु इतना ना करियो शिंगा मजरे तो हे लग जाएगी काना मजरे तो हे लग जाएगी तेरे बाकी दिहा ने जाल तु इतना ना करियो शिंगा मजरे तो हे लग जाएगी काना मजरे तो हे लग जाएगी काना मजरे तो हे लग जाएगी तो मेरे काना जी रेडी हो चुके हैं देखिए और बहुत ही सुन्दा लग रहे हैं तो मेरे काना जी देखिए कितने सुन्दा लग रहे हैं अगर आप लोग भी कमेंट करके जरूर बताईएगा आपको कैसे लगे तो प्लीज नेक्स्ट वीडियो तक के लिए बब बाई तो प्लीज आप चैनल को पहले सस्क्राइब करें फिर लाइक करें और शेयर करें थैंक यू फर वाचिंग बबाई